हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको एक ऐसी कॉलेटी के बारे में बताने वाला हूँ जिसे अगर आप डेवलोप कर लो तो आप कोई भी लक्ष को हासिल कर सकते हो एक्चुली ये बेस्ट कॉलेटी है और मॉस्ट इंपोर्टन है किसी भी गोल को अचीव करने के लिए और इसके बीना सक्सेस हासिल करना पॉसिबल ही नहीं ये एक स्पेशल कॉलेटी है जो आप डेवलोप कर सकते हो आपकी शांदार सफलता और खुशिया हासिल करने के लिए वो कॉलेटी है सेल्फ डिसिप्लिन अगर आप इसे डेवलोप नहीं करते तो आप कभी सक्सेस नहीं हो सकते हाला कि आप पूरी तरह सक्षम हो उसे हसिल करने के लिए आपके पास वो सारी काबिलियत होने के बावजूद अगर सेल्फ डिसिप्लिन नहीं होगा तो सफल होना मुश्किल हो जाएगा लेकिन अब सवाल ये है कि सेल्फ डिसिप्लिन डेवलोप कैसे करें सेल्फ डिसिप्लिन आपकी आदत है और जीवन जीने का तरीका है सारे सक्सेसफुल लोग बहुत ज्यादा डिसिप्लिन होते हैं अपने महत्वपून कामों को लेकर जबकि unsuccessful लोग undiscipline होते हैं और अपने व्यवहार को control करने में असक्षम होते हैं जब आप अपने जीवन में high level discipline develop करते हो successful लोगों की तरह तो आप भी बहुत जल्द वही result हासिल करना शुरू कर दोगे जो वो करते हैं ये किसी चमतकार की तरह काम करता है जीवन में महान सफलता किसी एक गोल के उपर continuous effort और focus के साथ हासिल की जा सकती है किसी एक most important गोल के उपर दरता से काम करें जब तक कि उसे हासिल ना कर ले दुनिया में जितने भी successful लोग हुए हैं उन्होंने किसी एक गोल के उपर कई हफतों, महीनों और सालों तक discipline के साथ particular direction में काम किया और शांदार सफलता है हासिल की आपके लिए good news ये है कि self discipline आप सीख सकते हो continuous practice करके इसे बार बार practice करिए जब तक कि आप इसमें master ना हो जाए और जब आप काम को टालते रहने से, बहाने बनाने से बाहर आ जाते हो और self discipline बिल्ड कर लेते हो तो फिर कोई लक्ष ऐसा नहीं जिसे आप हासिल ना कर सको और कोई काम ऐसा नहीं जिसे आप पूरा ना कर सको successful लोग वो होते हैं जो हमेशा अपना time high value task पे काम करते हुए खर्श करते हैं जबकि unsuccessful लोग low value activities में अपना time बरबाद करते रहते हैं अगर आप beat से अलग होना चाहते हो तो आपको main goal पर पूरे discipline के साथ काम करना होगा और जब आप अपना पूरा समय बहुती important काम को करने में बिताते हो तो आप उन सभी गेर जरूरी कामों से बाहर निकलाओगे जो आपको अपने real goal को अचीव करने से distract करते हैं और अगर आप उसका उल्टा करते हो तो इसका reverse होगा अपना main goal पर काम करने के बजाए आप इधर उधर बटकते रहोगे सो यह attitude कैसे develop होगा time और self management develop होगा self discipline से कई सारे discipline है जिसे आप develop कर सकते हो अगर आप उपनी पूरीक शमता हासिल करना चाहते हो तो इन में से पहला है discipline of goals इसका मतलब है आपको बैठ जाना है pen और paper लेकर और सोचने के लिए परियाप्त समय निकालिए ध्यान से सोचिए और फिर एक list तयार करिए उन सभी चीजों की जो आप हासिल करना चाहते हो अगले एक, दो, तीन, चार और पात सालों में आप अपनी list को अपने जीवन के अलग-अलग हिस्सों में सही तरीके से organize करिए आपका career, पैसा, family, आपकी health और other parts जो की important है आपके लिए interesting बात ये है कि अगर आप clear हो अपने goal के बारे में और इसे लिखते हो तो फिर कोई चीज आपको इसे हासिल करने से रोक नहीं सकती लेकिन अगर आप clear नहीं हो यानि आपने इसे लिखा नहीं तो फिर ऐसा कुछ भी नहीं जो आपकी मदद कर सके अपने लक्ष के बीच प्रात्मिक ताय निर्धारित करिए और अपनी लिस्ट को फिर से लिखिए सो आपका most important goal टॉप पर होना चाहिए और separate paper लिजिए और उस पर वो चीजों को लिखिए जिसे आपको अभी करना होगा जो आपको अपने main goal तक ले कर जाएगा दुनिया में 97% इनसान ऐसे हैं जो clear goal के बीना अपनी जिन्दगी जीते रहते हैं ये बिल्कुल ऐसा है जैसे कि without roadmap के कोई अंजान देश में चले जाना आप आखिरकार कही न कहीं पहुँच तो सकते हो लेकिन ये बहुत लंबा सफर होगा और बहुत ज्यादा chances है कि आप खो जाए और आप अपना बहुत ज्यादा time waste कर दोगे इसके बजाए आप अपनी trip को carefully plan करिए roadmap के साथ और full information के साथ journey शुरू करने से पहले second discipline जो आपको success के लिए develop करना चाहिए वो है discipline of planning बहुत सारे लोग ये सोचते हैं क्या होगा आप जो भी काम करने जा रहे हो इसके बारे में plan करने में जो time invest होगा उस पर आपको 1000 गुना return मिलेगा अब मैं आपकी राई जानना पसंद करूँगा क्या self discipline आपके लिए important है comment box में लिख कर जरूर बताइए इस channel को अभी subscribe कर लिजिए ताकि आप ऐसी काम की बाते आगे भी सीखते रहो वीडियो पसंद आई हो तो like और अपने friends के साथ share जरूर करना so में जल हाजिर हूँगा अगली useful वीडियो के साथ तब तक के लिए thanks for watching and remember अगर अपना future बदलना चाहते हो तो action लीजिए और action अभी लीजिए